महाभारत के युद्ध में कर्ण और अर्जुन दोनों में कौन शक्तिशाली था? भैया, कुछ टिप्पणियां मेरे जवाबों पर आती रहती हैं, कुछ औरों के जवाबों पर भी टिप्पणियां मैंने पढ़ी है, तो उन टिप्पणियों के साथ में इस सवाल का जवाब मैं यहां देना चाहता हूं। तो सबसे पहली बात, कुछ लोगों को यह गलतफहमी है कि कर्ण ने महाभारत युद्ध को युग परिवर्तन के लिए लड़ा था, लेकिन वास्तव में वह अर्जुन से ईर्ष्या करता था, जिसके लिए वह दुर्योधन को युद्ध के लिए भड़काता भी रहता था। दोनों ने मिलकर साथ में पांडवों के ऊपर कई बार हमले भी किए थे। दुर्योधन का भी एहसान कर्ण ने लिया ही था। इस वजह से कर्ण के पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं था दुर्योधन के साथ लड़ने के अलावा। और हां, उसे ना तो दुर्योधन से कोई मतलब था, ना ही पांडवों से और ना ही समाज से कोई मतलब था। उसे मतलब बस अर्जुन से और खुद की यश कीर्ति से ही था। कवच कुंडल कर्ण के वध को कठिन बनाते थे। वह पहले भी कवच कुंडल रहते हुए कई बार हारा था और इंद्र के साथ हुए उसके कवच कुंडल का विनिमय भी उसके ऊपर कोई अन्याय नहीं था, क्योंकि वह उसका कमाया हुआ धन नहीं था, बल्कि माता पिता की कृपा प्रसाद से प्राप्त हुआ धन था। साथ में इंद्र ने भी उस बिन कमाए हुए धन, जो कि वास्तव में देवताओं की ही संपत्ति थी, के बदले उसे उसकी मनवांछित वस्तु यानी कि शक्ति दी थी। इंद्र की शक्ति इंद्र के वचन के साथ में थी, जिसमें निश्चित तौर पर एक शत्रु को मारने का वचन सम्मिलित था। श्री कृष्ण ने घटोत्कच के ऊपर उसे चलवाकर कई उद्देश्यों को पूरा किया। पहला, इंद्र के वरदान का मान रखा। दूसरा, घटोत्कच, जो कि एक नरभक्षी राक्षस था, को मरवा दिया, जिसे पांडवों के साथ रिश्ते के वजह से उन्हें मारने में कठिनाई होती। तीसरा, कौरवों की बहुत बड़ी सेना का सफाया घटोत्कच और कर्ण के हाथों करवा दिया था। यह फैसला श्री कृष्ण की राजनीति का एक उत्तम उदाहरण थी, जिसमें उन्होंने कौरवों की हड़बड़ाहट में लिए गए फैसले, रात में युद्ध करने के फैसले का का फायदा उठाकर अपने पक्ष को बढ़त दिलवाई थी, वरना अर्जुन के पास भी शक्ति से कई बड़े अस्त्र थे, जिनमें सबसे मुख्य शिवजी के वरदान के साथ में महापाशुपतास्त्र था। अगर भगवान चाहते तो उनके द्वारा भी शक्ति का विनाश करवा सकते थे, लेकिन उससे इंद्र के वरदान का मान नहीं रह जाता। दान देने का मतलब यह नहीं हो जाता है कि कोई ज्यादा ताकतवर हो जाता है, और अगर ऐसा ही होता तो कर्ण से बड़े बड़े दानवीर महाभारत में बैठे हुए थे। साथ में एक और बात मैं यहां बताना चाहता हूं कि कर्ण के दान को लेकर कई झूठी कहानियों की वजह से ही कुछ लोग उसे दानवीर कहते हैं। कर्ण को केवल दो ही श्राप मिले थे, वो भी उसकी गलती की वजह से ही उसे मिले थे। अधिरथ एक संपन्न व्यक्ति था और बचपन से कर्ण को कोई दुख जीवन में नहीं मिला था। उल्टा बचपन से कष्ट और कठिनाई सहन करने वाले पांडव थे, क्योंकि उनके पीछे दुर्योधन और कर्ण जैसे दुष्ट जो लगे हुए थे। कर्ण और अर्जुन का कई बार आमना सामना हुआ था, लेकिन हमेशा विजय अर्जुन की ही हुई थी। द्रौपदी स्वयंवर में विजय प्राप्त करने वाला अर्जुन था। कर्ण वो था जो प्रयास करके विफल हो गया था।
गंधर्वों के समक्ष दुर्योधन को कर्ण तो अकेला छोड़कर भाग गया था। अर्जुन वह था जिसने गंधर्वों को पराजित करके दुर्योधन को बचाया था, लेकिन वही दुर्योधन पांडवों के इतने बड़े एहसान को भूल गया और एक इंच जमीन देने से भी मुकर गया। सच तो यह है कि सामर्थ्य और चरित्र हर जगह अर्जुन का ही पलड़ा भारी था। कर्ण को तो केवल आज के जमाने के लेखकों और टीवी सीरियल वालों ने ही चने की झाड़ पर चढ़ाया है।